प्रभु येश्यो मसी के नाम में आप सभी को जैम सीकी प्रियो आज के वचन का भाग हमने लिया है याकूब की पत्री उसका पांच अध्याए और उसका सोला वच्चा और प्रभु के वचन में इस परकार से लिखा है धर्मी जनकी प्रात्ना के परभाव से बहुत कुछ हो सबता है आपने बहुत वार इन वचनों को पड़ा भी होगा और सुना भी होगा लेकिन क्या आपने इन वचनों के उपर कभी मनन किया है میں आपको पताना चाहता हूँ कुछ ऐसे लोग जो ब्राजिल में रह रहे थे और में जब जेल में बंद थे उनके पास कुछ प्रबु के लोग गए वे अपनी बुरी आदित के कारण, नशे के कारण और ऐसे बहुत से काम उन्हें अपने जीवन में किये थे जिसके कारण मैं जेल में बंद थे और जब प्रभु के दास लोगन उनको जाकर बताया कि अगर आप अपने जीवन में एक घेंटा हमारे साथ बिताएंगी तो हम ये विश्वाश करते हैं कि आपका जीवन बदल सकता है आप जिस भी प्रस्तिती में हैं आप उनसे निकल सकते हैं और अगर आपको प्राथना नहीं भी करना आता तो हम आपको बताते हैं कि आप सिर्फ हमारे साथ बैठिये उस प्रभु की स्तोती खरें उसके सामने प्राथना करें उसको पुकारें और वे आपको चीवन को बदल सकता है और जैसे जैसे उन लोगों ने एक घेंटा अपने जीवन में निकालना शुरू किया फ्रियों उनके जीवन में धीरे धीरे परिवर्तनाना शुरू हो गया सबसे पहले एक दो तेन चार ऐसे से कितने लोग जो दिन बर में गुटनों के बल आकर बैठ जाते थे और प्रबु को पुकारते थे आंसु बहाते थे और उनकी जीवन में बदलाव आना शुरू हो गया और धीरे धीरे उनका जीवन बदल गया और वह अपनी उस बुरी दशासी उस प्रस्तिती से निकल गए और उस प्रात्ना ने उनके जीवन को बदल दिया मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सच में प्रात्ना सबसे पहले हमारे बीतर जीवन को बदल देती है हमारे चीवन को प्रभुखी और लेकर चलती है और जैसे जैसे हम प्रात्ना करते हैं हम परमिश्यर के और ज़्यादा नजदीक जाते हैं और परमिश्यर को दिन प्रति दिन और ज़्यादा गहराई से जानते चले जाते हैं मेरे भीयो अगर हम विश्वास से प्रात्ना करेंगे अगर हम सच्चे मन से प्रात्ना करेंगे तो सच में प्रात्ना हमारे जीवन में बदलाओ लेकर आ सकती है और जब हम इत्यास में देखते हैं हम प्रभु के वच्छन में देखते हैं कितनी ऐसी प्रात्ना कितनी बार प्रभु के लोगों ने प्रात्ना किया और उस प्रात्ना ने उनके जीवन को उनकी उस प्रिस्तिती को बदल दिया मैं आपको बताना चाता हूँ जब मैं भी प्रभू को नहीं जाना था मेरा चीवन पाप में था और मैं ऐसा एक यूवा नौजवान था कि जब प्रभू के दास लोग मेरे घर में आते थे मैं उस घर से चला जाता था मैं वचन सुनना पसंद नहीं करता था मैं अपनी पाप की हालत में ही बड़ी खुशी से चल रहा था और मेरे को उसी जीवन में मज़ा आ रहा था लेकिन मैं नहीं जानता था कि ये जीवन मुझे मिट्टू की और लेकर जा रहा है लेकिन प्रियो जब मैं ऐसी अवस्ता में जी रहा था तब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरी माँ हर प्रती दिन मेरे बिस्तर के पास आका मेरे लिए आंसु बहाती थी मेरे लिए फ्रात्ना करती थी और वो फ्रात्ना की आवाज मेरे कानों में जो पढ़ती थी मैं बीतरी बीतर सोचता था कि जिस परमेश्र के सामने मेरी मा प्रात्ना कर रही है क्या ये मेरे जीवन को एक दिन बदल देगा और चलते सलते प्रियो एक समय आया कि सच मुझ उस प्रात्ना ने मेरे जीवन में ऐसा काम किया कि मैं उस पाफ की गंदगी से निकल गया उस बुरी दशा से निकल गया मेरे जीवन में प्रबु येश्यो मसी जो सर्व शक्तिमान परमेशर है आ गया और उसने मेरे जीवन को बदल दिया और मैं ऐसी अवस्ता से उठकर प्रभु ने मेरे उपर ऐसानूग्रह किया कि मैंने प्रभु की सेवा के लिए समर्पन कर दिया और आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि उस प्रात्रा के Partman के दौआ और समा के आश्मों के दौआ मुझे प्रभु ने अपनी सेवकाई के लिए छुन लिया मैं आपको उत्शाहिद करने के लिए बोलना चाता हूँ अगर आपके जीवन में भी कोई ऐसी प्रुस्तिती चल रही है आपके बुरे जीवन को प्रात्ना बदल सकती है आपके हलात को प्रात्ना बदल सकती है क्योंकि प्रभु के वच्चन में सच में यूं लिका है धर्मी जन की प्रात्ना के परभाव से बहुत कुछ हो सकता है अगर आप अपने जीवन में प्रात्ना नहीं कर रहे तो मैं चाहता हूँ कि इन दिनों में आप प्रात्ना करें विश्वास से प्रात्ना करें और प्रभू के काम को अपने जीवन में आप देखें आईए हम प्रात्ना करेंगे